नरेश मेहता की तीसरी कविता के ऊपर बात करते हैं। तीसरी कविता एक बोध कविता, और इस एक बोध कविता के माध्यम से कवि पाठक को क्या संकेत प्रदान करता है उसके ऊपर चर्चा करेंगे। तीसरी कविता एक बोध कविता में कवि आधुनिकता और प्राचीन संस्कारों के बीच, यानी वर्तमान समय और प्राचीन समय, इन दोनों के बीच संस्कारों की जो लड़ाई होती है, यानी मनुष्य जो संस्कार लेकर चलता है उसके ऊपर चर्चा की है। तो आधुनिकता और प्राचीन संस्कारों के बीच अनिर्णय की जो स्थिति होती है, उस अनिर्णय की स्थिति बहुत अच्छी तरह से प्रस्तुत की गई है। यानी यहाँ पर आधुनिकता और प्राचीन संस्कारों के बीच जो निर्णय नहीं हो पाता है उसका वर्णन कवि ने बहुत अच्छे तरीके से प्रकट किया है। इस मशीनी युग से प्राचीन परंपराओं एवं संस्कारों युक्त प्राचीन परंपराओं एवं संस्कारों युक्त मानव जब जुड़ने की कोशिश करता है, मनुष्य इन मशीनी युग यानी वर्तमान समय की परंपराओं एवं संस्कारों से जुड़ने का प्रयास करता है, पुराने संस्कारों वाला व्यक्ति, तो वह कुछ छूटा हुआ, कुछ टूटा हुआ महसूस करता है, अपने आप को कुछ गिरा हुआ महसूस करता है, अपना कुछ खोया हुआ महसूस करता है, अपना कुछ टूटा हुआ महसूस करता है। उस अधूरेपन का एहसास होता है, उसे अपने अधूरेपन का एहसास होता है, जीवन में उसका कुछ अधूरा प्राप्त हुआ है, ठीक है, तो उस अधूरेपन का एहसास होता है। ये मानव के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है, यानी मनुष्य के जीवन में ये एक सबसे बड़ी समस्या मानी जाती है कि मानव इस तथाकथित आधुनिकता को अपनाने के फेर में कहीं बीच रास्ते में भटक कर अपना अस्तित्व न खो दे। यानी पुराने संस्कार और वर्तमान समय के जो संस्कार हैं, इन संस्कारों के बीच रहकर मनुष्य अपने अस्तित्व को ही न खो दे। ऐसी विडंबना, ऐसी पीड़ा पाठक के सामने प्रकट की है। इसलिए एक बोध कविता यही संकेत करती है कि मनुष्य को अपने प्राचीन संस्कारों के साथ साथ आधुनिकता से भी अपना संबंध बनाकर रखना चाहिए। ठीक है, अब अपन पहली कविता लेके चलेंगे नरेश मेहता की किरण धेनुएं।
तो किरण धेनुए में आपको मैंने मूल प्रतिपाद्य में समझाया था, प्रकृति की सुंदरता को कल्पना लोक से निकालकर प्रत्येक मनुष्य के हृदय से जोड़ने का प्रयास किया है। तो पहली कविता ध्यान से पढ़ना, किरण धेनुए, जिसमें कवि ने प्रतीकात्मक शब्द शैली का सर्वाधिक उपयोग किया है, भाषा एकदम संस्कृतनिष्ठ भाषा का उपयोग किया है। तो पहली कविता की बात करते हैं। देखिए, उदयाचल से किरण धेनुए, उदयाचल से किरण धेनुए हाँक कर ला रहा वह प्रभात का ग्वाला। यानी कि यहाँ पर कवि ने प्रातःकालीन जो सूर्योदय की किरणें, उन सूर्योदय की किरणों का वर्णन कवि ने यहाँ पर प्रतीकात्मक रूप में किया है। तो कवि ने प्रतीकात्मक रूप में कहा है कि उदयाचल, उदयाचल का मतलब होता है पूर्व दिशा की ओर, पर्वत की ओर से किरण धेनुए, किरण रूपी धेनुए, ठीक है, रूपक अलंकार है। किरण सूर्य की और धेनुए गायें, धेनुए का मतलब क्या होता है? गायें, और किरण का मतलब सूर्य की किरणें। तो प्रातःकालीन समय में पूर्व दिशा की ओर जो पर्वतों से सूर्य उदित होता हुआ नजर आता है, वो सूर्य की किरणें गायों के समान लगती हैं। किसके समान लगती हैं? गायों के समान। दो अलंकार एक साथ लेके चल रहे हैं, रूपक और उपमा अलंकार, रूपक और उपमा अलंकार। तो यहाँ पर रूपक अलंकार है, किरण रूपी धेनुएं, ठीक है। तो किरणों, यहाँ पर उपमेय के ऊपर उपमान का आरोप किया है। किरण यहाँ उपमेय है और धेनुएं यहाँ पर उपमान है, तो किरण रूपी धेनुएं। तो पूर्व दिशा की ओर प्रातःकालीन समय में सूर्य की किरणें, किरणों की सुंदरता ऐसी नजर आती है जैसे गायें आ रही हों। हाँक कर ला रहा है वह प्रभात का ग्वाला। प्रभात का मतलब सूर्य, ग्वाला मतलब ग्वाला, प्रभात भी ग्वाला, फिर से रूपक अलंकार है। तो हाँकना मतलब घेरना, ठीक है। तो अपनी गायों को वो घेरता हुआ सूर्य रूपी जो ग्वाला है, वो ग्वाला अपनी गायों को घेर कर लेकर आ रहा है। इस तरह से कवि ने प्रकृति की सुंदरता को मानवीय रूप प्रदान करने का प्रयास किया है, पाठक के मनुष्य से हृदय से उसको जोड़ने का प्रयास किया है, ठीक है। आगे बात करते हैं, पूंछ चली आ रही हैं, यानी जिस तरह से गायें अत्यधिक प्रसन्न मुद्रा में चरकर लौटती हैं या चरती हुई नजर आती हैं, उसी तरह से सूर्य रूपी जो किरणें हैं वो सूर्य रूपी किरणें अपनी पूंछ को उठाकर चली आ रही हैं। क्षितिज जंगलों से टोली, क्षितिज होता है वह स्थान जहां आकाश और पृथ्वी आपस में मिलते हुए प्रतीत होते हैं। वास्तव में वो मिलते नहीं हैं लेकिन केवल प्रतीत होते हैं, आभास होता है, वह स्थान होता है क्षितिज। तो क्षितिज जंगलों से टोली, टोली का मतलब समूह, ठीक है, जंगलों से टोली किसकी? गायों की। दिखा रहे पथ इस भूमा का, भूमा का मतलब पृथ्वी या धरातल, और इस धरातल के जो रास्ता है उस धरातल के रास्ते को, इस पृथ्वी के रास्ते को, इस पृथ्वी के रास्ते को उन गायों को दिखा रहा है। कौन? सारस सुना सुना बोली। प्रातःकालीन जो सारस पक्षी है वो सारस पक्षी मधुर आवाज में बोलकर उन गायों को, उन गायों को इस पृथ्वी का रास्ता बतला रहा है, इस पृथ्वी का रास्ता उन्हें दिखा रहा है। तो इस दृष्टि से प्रातःकालीन सूर्य की जो किरणें उन किरणों का वर्णन यहाँ पर कवि ने बहुत सुंदर तरीके से किया है। किसी न किसी रूप से, प्रत्यक्ष रूप से नहीं तो अप्रत्यक्ष रूप से पाठक के मन को प्रभावित करती हैं। तो यहाँ तक आप व्याख्या कर सकते हैं। संदर्भ बन जाएगा प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक सरयू के प्रयोगवादी युग के दूसरे तार सप्तक के कवि नरेश मेहता द्वारा रचित किरण धेनुएं शीर्षक कविता से लिया गया है। आपको मैंने बहुत सी कविताओं में ये संदर्भ लिखना बताया है, ठीक है। फिर इसके बाद बनता है प्रसंग। प्रसंग में बन जाएगा उपयुक्त पद्यांश में कवि ने प्रकृति की सुंदरता का वर्णन बड़ी रोचक ढंग से प्रकट किया है, यानी पाठक के मन को किसी न किसी रूप से प्रकृति की सुंदरता से उसको प्रभावित किया है, ठीक है। प्रातःकालीन सूर्य की किरणों को, किरणों की सुंदरता को यहाँ पर विभिन्न प्रतीकात्मक शब्दों के माध्यम से प्रकट किया है। इस तरह से किरण धेनुओं का वर्णन कवि ने बहुत सुंदर तरीके से किया है, यानी अत्यधिक सुंदर तरीके से यहाँ पर प्रातःकालीन सूर्य की किरणों का वर्णन किया है। आगे देखिए, गिरता जाता फेन मुखों से नभ में बादल बन तिरता, और उन गायों के मुख से जो फेन गिर रहा है, फेन का मतलब होता है झाग, यानी उन गायों के मुख से जो झाग गिर रहा है, यानी प्रातःकालीन समय में जो आकाश में सफ़ेद बादल नजर आते हैं वो सफ़ेद बादल इस तरह से नजर आते हैं जैसे उन गायों के मुख से झाग गिर रहा हो, ठीक है। इस तरह से आकाश के बादल नजर आते हैं। नभ का मतलब बादल, ठीक है, तिरता है, तैरता हुआ नजर आता है। तो इस दृष्टि से किरण धेनुओं का यह समूह आया अंधकार चरता, और उस अंधकार को दूर करके सूर्य की जो किरण रूपी गायें हैं वो चरती हुई आ रही हैं। किसको चर रही हैं? अंधकार को। सीधी सी बात है, सूर्योदय उदित होता है तो अंधकार स्वतः ही नष्ट हो जाता है। तो ऐसा लगता है किरण रूपी गायें उस अंधकार को चरती हुई चली आ रही हैं। ठीक है, नभ की आम्र छां में बैठा बजा रहा वंशी रखवाला। रखवाला कौन? गायों का रक्षक। किसको बताया यहाँ? सूर्य को। नभ का मतलब आकाश, आम्र छां आम की छांव में, ठीक है, आकाश रूपी जो आम की छाएं हैं उस छांव में बैठकर और सूर्य अपनी वंशी को बजा रहा है। अर्थात दोपहर के समय सीधी सूर्य की किरणें मनुष्य के मस्तक के ऊपर गिरती हैं, सीधी गिरती हैं। ऐसी स्थिति में सूर्य रूपी जो ग्वाला है वो आम्र छां में बैठकर और अपनी वंशी को बजा रहा है, आनंद को प्रकट कर रहा है। इस तरह से कवि ने यहाँ पर भी प्रतीकात्मक शब्द का उपयोग किया है। आगे देखिए, ग्वालिन सी ले दूब मधुर, और संध्या के समय जैसे ग्वाले की जो पत्नी है वो उन गायों के ऊपर अपने प्रेम को प्रकट करती हुई कैसी लगती है, उसका वर्णन कवि करता है। ग्वालिन सी ले दूब मधुर, वसुधा हंस हंस कर गले मिली। वसुधा को किसके समान बता दिया यहाँ? ग्वालिन के समान। तो संध्या के समय जो गायें अपने घरों की ओर लौटती हैं, वैसे ही सूर्य की किरण रूपी जो गायें हैं वो पश्चिम दिशा की ओर लौट रही हैं। ऐसा लगता है जैसे पृथ्वी हंस हंस कर उनसे गले मिल रही है। चमका अपने अपने स्वर्ण सींग, और वो सुनहरी जो किरणें हैं वो सुनहरी किरणें ऐसे जैसे गायें अपने सींग को चमका रही हैं। अब सैलों से उतर चली, अब पर्वतों से उतरती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि सूर्य की किरणें संध्या के समय अस्त होती हुई नजर आती हैं, पर्वतों से उतरती हुई नजर आती हैं। बरस रहा आलोक दूध है खेतों खलियानों में, चारों तरफ प्रसन्नता के क्षण नजर आते हैं, प्रसन्नता की भावना नजर आती है। कौन से समय? संध्या के समय। ठीक है, जीवन की नव किरण फूटती है और जैसे ही सूर्य की किरणें उदित होती हैं वैसे ही मनुष्य के जीवन में नए जीवन जीने की जो इच्छा है वो नए जीवन जीने की इच्छा प्रकट होती है। अर्थात सूर्य की किरणें मनुष्य को ऊर्जावान ऊर्जावान बनाती है, तेजस्वी बनाती है, उसे नए जीवन की ओर आकर्षित करती हैं, लेकिन वही किरणें उसे प्रसन्नता भी प्रदान करती हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही काफ़ी है।